हेलो फैमिली, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, हम pregnancy में जाने अनजाने छोटी छोटी मिस्टेक कर जाते हैं, जो कि मैं इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल में जानकारी देने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट करना ना भूलें, क्योंकि ये जो है बिल्कुल फ्री है, आपको इसमें कोई भी इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, तो आप ज़रूर करिएगा। सबसे पहला आप मिस्टेक क्या करती हैं, देखिए क्या होता है कि आप जो है pregnancy में सबसे बोला जाता है कि एक्सरसाइज करिए, बट पहली तिमाही में आपको एक्सरसाइज नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? अभी तो आपने, आप सोचेंगे कि अभी तो मैंने बोला कि एक्सरसाइज करना चाहिए। पहली तिमाही में एक्सरसाइज इसीलिए नहीं करना चाहिए कि क्या होता है कि पहली तिमाही जो आपका होता है उसमें बहुत से कॉम्प्लिकेशन उभर उभर के आते हैं। किसी को वॉमिटिंग हो रही है, किसी को नोजिया हो रहा है, किसी को मूड स्विंग हो रही है, किसी को बहुत सी समस्याएं होती हैं कि पहली तिमाही में अगर आप एक्सरसाइज करती हैं तो पेट पे भी दबाव हो, दबाव पड़ता है, जिससे कि मिसकैरेज का भी खतरा हो सकता है। अगर आपने कोई भी परामर्श से नहीं एक्सरसाइज किया तो पेट पे दबाव पड़ गया तो क्या हो गया, बच्चा ख़राब हो जाता है। तो इसीलिए बोला जाता है कि पहली तिमाही में एक्सरसाइज करना नहीं चाहिए। पहली तिमाही में अगर करने का आपको इच्छा है तो केवल आपको वॉक करना चाहिए, इसके अलावा कोई भी हैवी एक्सरसाइज आपको नहीं करनी चाहिए। इसीलिए नहीं करनी चाहिए कि आप तो अपने से खुद से एक्सरसाइज कर रही हैं, किसी के सलाह से, किसी की जानकारी से तो एक्सरसाइज कर नहीं रही हैं, तो आपको समस्या खड़ी हो जा हो, हो जाती है। पहली जो पहला ट्राइमेस्टर होता है उसमें तो महिलाएं हट्टा कट्ठा अच्छी खासी रहती हैं, लेकिन ये सारी समस्याएं होती है, इसीलिए मना जा मना किया जाता है कि पहला ट्राइमेस्टर में आपको एक्सरसाइज नहीं करना है। बट सेकंड और थर्ड ट्राइमेस्टर में आपको एक्सरसाइज करना बहुत ही ज़रूरी है, कंपलसरी है। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि आप चाहती होंगी ना कि delivery के बाद मैं पहले जैसे शेप में आ जाऊं, तो ये आपकी सच्ची सहेली आपका जो है एक्सरसाइज ही है, जो कि आपको उस समय काम आएगा। उस समय, इस समय हैबिट रहेगी तो उस समय भी करेंगी तो आप तुरंत ही अपनी पहली जैसा शेप में, पहली जैसे बॉडी में आ जाएंगी। इसके बाद कितनी महिलाओं की आदत होती है कि अरे मुझे नहीं खाना, pregnancy है, मुझे ये चीज़ जो है स्मेल दे रहा है, मुझे ये चीज़ नहीं खाना। यहीं पे आपको फूड को इंटरेस्टिंग बनाना है। जैसे कि आप कोई भी चीज़ खा रही हैं, है ना, उसको ऐसे घुमा दीजिए कि वो इंटरेस्टिंग बन जाए। जैसे कि आपको मूंग या चना का चाट खाना है, है ना, तो उसको क्या करिए, हल्का सा भाप दे के बॉयल कर लीजिए, उसमें चाट मसाला डालिए, नींबू डालिए, घर में ही, बाहर का नहीं, घर में ही बना के उसको चेंज करके खाइए। आपको जो आपको खाने से जो एलर्जी है ना, वो आपको दूर हो जाएगी। तो आप खाने को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाइए तो आपको खाना अच्छा लगेगा, क्योंकि इस समय आपको भूखा नहीं रहना है। भूखा रहेंगी तो आपके शिशु पे असर पड़ेगा। वो मैं मानती हूँ कि है, कॉम्प्लिकेशन होती है, लेकिन आपको ये चीज़ ज़रूर करना है। इसके अलावा एक्सरसाइज जब आप करेंगी तो देखिए आजकल जो है ना, मैं बहुत ज़्यादा चलन हो गया है शुगर का, शुगर लेवल बहुत हाई रहता है pregnancy में, ये भी मेंटेन रहेगा। इसके अलावा बहुत सी चीज़ें हैं, बहुत सी कॉम्प्लिकेशन है, आपके बॉडी की नसें जो है ना वो भी मेंटेन रहेगी। इसके अलावा आपके पेल्विस एरिया की मसल्स जो है लचीला रहेगा। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपको एक्सरसाइज करने से काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी। इसके अलावा मैंने कहीं कई महिलाओं को ये भी देखा है कि अरे मैं प्रेग्नेंट हूँ, मुझे ओवर ईटिंग करना है, मुझे डबल खाना है। ऐसे तो बहुत कम केस हैं, लेकिन है। तो फ्रेंड्स, आपको डबल नहीं खाना है, आपको छोटा छोटा मील कई बार लेना है, डबल खाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और एक और बात होती है कि अरे बच्चे का मन कर रहा है मीठा खाने का, खट्टा खाने का, तीखा खाने का, चटपटा खाने का, जो फास्ट फूड है उसको खाने का, तो मुझे खाना चाहिए। जी नहीं, अगर आपको खाने की ये सब गलत बातें हैं कि शिशु का मन कर रहा है, नहीं, अगर ये सब हार्मोनल डिसबैलेंस है, अगर आपको खाने की इच्छा है, जागृत हो रही है, तो उसको बहुत ना मात्रा में खाइए, उसको प्रेफर बहुत कम कीजिए, बहुत ज़्यादा कंज्यूम करने की उसको उसके चक्कर में ना पड़िए, नहीं तो ये आपको ही नुकसान करेगा और आपके शिशु को नुकसान करेगा। ये सारी बातें जो है मिथ्या हैं, गलत हैं। इसके अलावा देखिए, बहुत मैं देख रही हूँ चलन हो गया है गर्भ संस्कार का, तो ये क्या है? गर्भ संस्कार में यही सिखाया जाता है कि पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए, पॉजिटिव मतलब हर काम पॉजिटिव करिए ताकि आपके शिशु के ऊपर पॉजिटिव असर पड़े। तो ये बात तो हम भी बता रहे हैं कि आपको रोना नहीं है, आपको स्ट्रेस नहीं लेना है, आपको खुश रहना है। खुश रहने के लिए आप सॉन्ग सुनिए, अच्छी अच्छी किताबें पढ़िए, रामायण पढ़िए। इसके बाद आप थोड़ा सा बाहर भी जा सकती हैं, मेडिटेशन करिए, योगा करिए, अपने हस्बैंड से बात करिए, अपने घर वालों से बात करिए, ताकि आपके शिशु के ऊपर पॉजिटिव रिजल्ट बने। लेकिन कितनी महिलाओं को मैंने देखा है कि मेरे आसपास बहुत गंदे लोग होते हैं, मुझे स्ट्रेस देते हैं, मुझे ताना देते हैं, इसलिए रोना धोना शुरू कर देती हैं। माँ तो एक योद्धा होती है, आप एक योद्धा के समान हैं, आप अपने शिशु के लिए लड़िए, आप लड़ सकती हैं, आप जो दुनिया में कोई नहीं कर सकता वो माँ कर सकती है, तो आप करिए, आप कर सकती हैं। आप किसी की बात, आपको किसी की बातों में नहीं आनी है, किसी की बातें नहीं सुननी है, स्ट्रेस नहीं लेना है, कोई काम आपको गलत नहीं करना है, अपने अंदर निगेटिविटी थिंकिंग नहीं लानी है, पॉजिटिव रहना है। और अगर आप स्ट्रेस और टेंशन तनाव लेती हैं, आपके शिशु के पर्सनालिटी में डिफेक्ट आ सकता है, उसके अंगों में डिफेक्ट डिफेक्ट आ सकता है, तो आपको टेंशन स्ट्रेस नहीं लेना है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching, bye bye, take care, धन्यवाद।